डियर स्टूडेंट, लास्ट वाले वीडियो में हमने indicators के बारे में पढ़ा था, ठीक है। indicators में हमने देखा था कि ऐसे सॉल्यूशन जिनसे हम पता लगा सकते हैं कि कौन सा सॉल्यूशन जो होगा वो आपका Acid होगा, कौन सा सॉल्यूशन जो होगा वो आपका Base होगा। तो उसमें फिर हमने ये वाला क्वेश्चन भी हमने किया था कि आपको थ्री टेस्ट ट्यूब्स दी गई हैं, किसमें आपका Acid है, किसमें Base है, तो कैसे आप रेड लिटमस पेपर की वजह से उसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हो। तो उसमें हमने indicators में पढ़ा था कि कुछ indicators जो होते हैं आपके नेचुरल होते हैं और कुछ जो होते हैं आपके सिंथेसाइज होते हैं, ठीक है। फिर हमने देखा था कि जो आपके नेचुरल होते हैं जैसे कि टर्मरिक हो गया आपका, ठीक है, शुगर हो गया, वनीला एसेंस हो गया, तो ये सारे आपके नेचुरल होते हैं। और सिंथेसाइज जो होते हैं जो आप फैक्ट्री में बनाते हैं, जिनको आप सिंथेसाइज करते हैं, जैसे मिथाइल ऑरेंज और फिनोफ्थलीन, ये सारे आपके सिंथेसाइज होते हैं। फिर हम नेक्स्ट इसमें दिया गया है, अब नेक्स्ट हम देखते हैं understanding the chemical properties of acid and base. तो इसमें हम देखेंगे कि क्या Acid and Base की क्या हमारी chemical properties होती है। इसमें फिर दिया गया है acid and base in laboratory, कि लेबोरेटरी में आपके कुछ सॉल्यूशंस दिए गए हैं, इसमें से कुछ आपके Acid हैं और कुछ आपके Base हैं। तो यहाँ पे गिवन है आपको collect the following samples from the science laboratory. तो साइंस लेबोरेटरी में से कुछ सैंपल आपको कलेक्ट करने हैं। तो यहाँ पे कुछ सॉल्यूशंस आपको गिवन है, यहाँ पे यहाँ पे कुछ Acid आपको दिए गए हैं और कुछ आपको Base यहाँ पे गिवन है। तो पहला जो है वो है आपका फर्स्ट जो है वो आपका हाइड्रोक्लोरिक Acid है। हाइड्रोक्लोरिक Acid को हम क्या बोलते हैं, HCl भी बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको Acid का पता चल जाएगा, तो जो भी Acid है उसके पीछे यहाँ पे Acid लगा हुआ है, ठीक है। तो ये Acid के पीछे यहाँ पे Acid लिखा हुआ है। तो पहला जो है वो आपका हाइड्रोक्लोरिक Acid है, HCl। तो ये फॉर्मूले भी लर्न कर लेने हैं आपको और ये भी लर्न कर लेना है कि कौन सा सॉल्यूशन Acid है आपका, कौन सा सॉल्यूशन Base है। दूसरा Acid जो दिया है वो उसको हम सल्फ्यूरिक Acid कहते हैं और उसका जो chemical formula होता है H two S O four. Third acid है आपका नाइट्रिक Acid, जिसका फॉर्मूला होता है आपका एच एन ओ थ्री और हाइड्रोक्लोरिक Acid का फॉर्मूला होता है आपका H C L. Next given है आपको एसिटिक Acid. तो एसिटिक Acid का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका C S three C double O H. तो एसिटिक Acid हो गया आपका C S three C double O H. फिर इसके बाद है सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड जो होता है ये आपका Base होता है। इसके बाद है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सिंबल है आपके पास C A O H two, calcium hydroxide. इसके बाद नेक्स्ट है आपका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का सिंबल होता है आपका के ओ एच। नेक्स्ट है फिर आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड।
तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का सिंबल होता है आपका M G O H two and ammonium hydroxide तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड का सिंबल होता है आपका N H four O H ठीक है तो ये कुछ सॉल्यूशंस हैं जो आपकी लैब में होते हैं। इसमें से कुछ जो है आपके Acid हैं और कुछ जो होते हैं आपके Base होते हैं। तो Acid के पीछे जैसे पहला है आपका एच सी एल यानी कि जिसको हम हाइड्रोक्लोरिक Acid भी कहते हैं तो इसके पीछे भी आपका Acid लगा हुआ है, सल्फ्यूरिक के पीछे भी Acid है, नाइट्रिक के पीछे भी Acid है, तो इनके पीछे आपका Acid लिखा हुआ है। और नहीं तो फिर भी आपको टिप्स पे लर्न होना चाहिए कि जो आपका हाइड्रोक्लोरिक है उसको हम एच सी एल से लिखते हैं, ये आपका Acid होता है। H two S O four जिसको हम सल्फ्यूरिक Acid से लिखते हैं वो आपका Acid है। Nitric acid H N O three ये आपका Acid है। तो आप सभी को अपनी नोटबुक में ये Acid और Base के फॉर्मूले लिखने हैं और सभी को ये टिप्स पे लर्न होना चाहिए। इसके बाद सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसको हम एन ए ओ एच कहते हैं, ये आपका Base होता है। Calcium hydroxide C A O H two ये भी आपका Base होता है। Potassium hydroxide K O H ये भी आपका Base होता है। और magnesium hydroxide M G O H two and aluminium sorry ammonium hydroxide N H four O H, तो ये सारे आपके Base होते हैं। अब हमें क्या करना है, तो हम इनकी इंडिकेटर से हमने पढ़ा था कि कुछ आपके नेचुरल इंडिकेटर होते हैं, कुछ आपके सिंथेसाइज्ड इंडिकेटर होते हैं। तो हम देखेंगे कि हमें पता नहीं है कि इनमें से कौन सा Acid है कौन सा Base है, तो put a drop of each of the above solution on a watch glass. तो जो आपकी वॉच ग्लास होती है यानी कि एक प्लेट टाइप होती है, उसमें सभी की जितने भी आपके सॉल्यूशंस गिवन हैं उन सभी की हम एक ड्रॉप डाल देंगे, सभी की, यानी कि बहुत सारी वॉच ग्लास रख देंगे, बहुत सारी प्लेट्स टाइप वॉच ग्लास जो होती है उनको हम रख देंगे और सभी ये हमें जो केमिकल्स गिवन है सभी की एक एक ड्रॉप जो है हम उसमें डाल देंगे। ठीक है, अब हमें क्या करना है, test and test with a drop of the following indicator as shown in the figure 2.1। तो 2.1 में ये जो टेबल 2.1 है इसमें आपको कुछ इंडिकेटर दिए गए हैं। यहाँ पे पहला इंडिकेटर आपको दिया गया है रेड लिटमस सॉल्यूशन, दूसरा इंडिकेटर आपको दिया गया है blue litmus solution, third indicator यहाँ पे दिया गया है आपको फिनोफ्थलीन सॉल्यूशन और लास्ट इंडिकेटर आपको दिया गया है यहाँ पे मिथाइल ऑरेंज सॉल्यूशन। ठीक है, तो ये आपके इंडिकेटर हैं। ठीक है, तो ये जो फिनोफ्थलीन है ये आपका सिंथेसाइज्ड इंडिकेटर है और ये जो मिथाइल ऑरेंज होता है ये भी आपका सिंथेसाइज्ड इंडिकेटर होता है। तो ये इंडिकेटर क्या काम करते हैं, ये इंडिकेटर हमें बताते हैं कि कौन सी चीज़ आपकी Acid होती है और कौन सी चीज़ आपकी आ, कौन सी चीज़ आपकी Acid होती है और कौन सी चीज़ आपकी Base होती है। तो हमने ये सारे जो सॉल्यूशंस हैं इन सभी की एक एक ड्रॉप जो है हमने वॉच ग्लास पर डाल दी। अब हम इन इंडिकेटर की वजह से क्या करेंगे, टेस्ट करेंगे कि इन इंडिकेटर की वजह से हम पता लगाएँगे कि इन पे क्या प्रभाव पड़ेगा, ये जो आपके इंडिकेटर हैं इन इंडिकेटर में क्या ऑब्जर्व होगा।
तो इसमें दिया गया है what change in colour did you observe, what change in colour did you observe with red litmus, blue litmus, phenolphthalein and methyl orange solution for each of the solution taken. तो जितने भी सॉल्यूशंस आपने लिए हैं यहाँ पे, उन सभी का कलर में क्या चेंज आएगा जब आप इन सॉल्यूशंस के साथ में इन इंडिकेटर की रिएक्शन कराओगे। ठीक है, तो जैसे हम देखें यहाँ पे, तो जो रेड लिटमस सॉल्यूशन होता है, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे, तो मान लो जो भी आपका यहाँ पे एसिड होगा, ठीक है, तो मान लो यहाँ पे कोई भी आपका एसिड है, तो जो भी आपका एसिड होता है, ठीक है, तो एसिड का जो है रेड लिटमस सॉल्यूशन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, एसिड का रेड लिटमस सॉल्यूशन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, और वो ब्लू लिटमस को किसमें चेंज कर देता है, ब्लू लिटमस को वो रेड कलर में चेंज कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका किसमें चेंज हो जाएगा, ये आपका रेड कलर में चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो जो आपका एसिड होता है, ठीक है, तो जो आपका यहाँ पे मान लो एसिड है, तो जितने भी आपके एसिड हैं, जैसे आपका पहला एसिड है एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, दूसरा हो गया आपका नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, तो ये सारे जब आप इनकी रेड लिटमस सॉल्यूशन के साथ में आ, करा इनको कराओगे, रिएक्शन कराओगे, तो इस पर कोई प्रभाव आपका नहीं पड़ेगा, क्योंकि एसिड का प्रभाव रेड लिटमस सॉल्यूशन पे कुछ नहीं पड़ता, बल्कि वो किसको चेंज करते हैं, जैसे ही एसिड इसका ब्लू लिटमस सॉल्यूशन के साथ रिएक्शन करेगा, वो किसमें चेंज हो जाएगा आपका, वो ब्लू लिटमस को किसमें चेंज कर देगा, ब्लू को वो किसमें चेंज कर देगा, रेड लिटमस सॉल्यूशन में चेंज कर देगा, यानी कि इसके कलर में आपका चेंज आएगा। ठीक है, तो जो एसिड होते हैं उसका रेड लिटमस सॉल्यूशन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जबकि वे ब्लू लिटमस सॉल्यूशन को रेड लिटमस में चेंज कर देते हैं। और अगर यहाँ पे जो बेस हैं, बेस हमारे कौन कौन से हैं यहाँ पे, जो हमने एन ए ओ एच लिया, जैसे sodium hydroxide, calcium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide, तो ये सारे जो हमारे हैं बेस हैं, तो जब वो रेड लिटमस सॉल्यूशन पे, रेड लिटमस सॉल्यूशन पे वो प्रभाव डालते हैं और वो रेड लिटमस को किसमें चेंज कर देते हैं, रेड को वो ब्लू में चेंज कर देते हैं। ठीक है, और बेस का जो ब्लू लिटमस सॉल्यूशन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है कि जो वो एसिड हैं उनका रेड लिटमस सॉल्यूशन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जबकि वे ब्लू लिटमस सॉल्यूशन को रेड लिटमस सॉल्यूशन में चेंज कर देते हैं। जबकि जो बेस होते हैं, बेस वाले रेड लिटमस सॉल्यूशन को ब्लू में चेंज कर देते हैं, जबकि उसका ब्लू लिटमस सॉल्यूशन पे कोई इफेक्ट नहीं होता। ठीक है, यानी कि यहाँ से हमने कैसे पता लगाया कि कोई सॉल्यूशन आपका Acid है या Base है, हमने इनके इंडिकेटर के कलर में चेंज के द्वारा पता लगाया। यानी कि जैसे ही हमने ब्लू लिटमस सॉल्यूशन की Acid के साथ रिएक्शन कराई तो उनका कलर चेंज हो गया। तो यहाँ पे हमें कैसे पता चला कौन सा सॉल्यूशन लिक्विड है, कौन सा सॉल्यूशन Acid है, कौन सा आपका Base है, कलर के चेंज के द्वारा। यहाँ पे ये जो इंडिकेटर हैं, इंडिकेटर कौन से हैं हमारे, इंडिकेटर हमारा एक रेड लिटमस सॉल्यूशन है, दूसरा इंडिकेटर हमारा ब्लू लिटमस सॉल्यूशन है। तो किस चीज़ में चेंज हुआ है यहाँ पे, उनके कलर में चेंज हुआ है। तो यहाँ पे कलर में चेंज के द्वारा हमने पता लगाया है कि कौन सा, आ, हमने पता लगाया है कि जो आपका एच सी एल है, जो आपका एन ए ओ, जो आपका एच सी एल है, H two S O four है, ठीक है, एसिटिक Acid है, नाइट्रिक Acid है, तो ये सारे आपके Acid होते हैं। और ऐसी कलर चेंज के द्वारा हमने पता लगाया जो आपका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, ये सारे आपके Base होते हैं, ठीक है। अब हमें देखना है इसके साथ में फिनोफ्थलीन के साथ में, ठीक है। तो अब हमें ये फिनोफ्थलीन के साथ, तो फिनोफ्थलीन जो होता है वो आपका, फिनोफ्थलीन जो होता है, ठीक है, जैसे ही वो Acid के साथ रिएक्शन करता है, मान लो फिनोफ्थलीन अगर Acid के साथ में रिएक्शन कर रहा है, मान लो यहाँ पे अगर हम लिखें कि अगर उसकी रिएक्शन हम किसी Acid के साथ में करते हैं, ठीक है, तो वो आपका कलरलेस होता है। तो ये आपका कलरलेस होता है, ठीक है। तो जो आपका फिनोफ्थलीन होता है ये आपका एक ट्रांसपेरेंट लिक्विड होता है, जैसे वाटर आपका ट्रांसपेरेंट होता है, ऐसे ये जो फिनोफ्थलीन सॉल्यूशन है ये भी आपका ट्रांसपेरेंट होता है। तो जैसे ये Acid के साथ में रिएक्शन करता है तो ये आपका कलरलेस ही रहता है, ये आपका ट्रांसपेरेंट ही रहता है, इसके कलर में कोई चेंज नहीं आता। लेकिन जैसे ही हम इसकी Base के साथ में रिएक्शन कराते हैं तो Base के साथ में इसका कलर किसमें चेंज हो जाता है, इसका कलर आपका पिंक में चेंज हो जाता है, पिंक कलर में ये चेंज आपका हो जाता है, ठीक है। तो यानी कि जो आपके Acid होंगे, फिनोफ्थलीन सॉल्यूशन भी क्या है, ये आपका एक इंडिकेटर है। तो यहाँ पे हम कैसे पता लगा रहे हैं कोई लिक्विड, कोई सॉल्यूशन आपका Acid है या Base है, यहाँ भी कलर में चेंज आ रहा है। तो जो फिनोफ्थलीन सॉल्यूशन है ये आपका सिंथेसाइज्ड इंडिकेटर होता है, Acid के साथ में इसके कलर में कोई चेंज नहीं आता, ये ट्रांसपेरेंट ही रहता है। लेकिन Base के साथ में रिएक्शन करके इसका कलर पिंक में हो जाता है, ये पिंक कलर में चेंज हो जाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका मिथाइल ऑरेंज, ठीक है। तो जो मिथाइल ऑरेंज होता है ये भी आपका सिंथेसाइज्ड होता है, इंडिकेटर होता है। इसमें भी कलर चेंज के द्वारा हम किसी भी सॉल्यूशन के Acid या लिक्विड होने का, Base होने का पता लगा सकते हैं। तो अगर यहाँ पे कोई भी आपका Acid है, ठीक है, तो ये जो है फिनोफ्थलीन सॉल्यूशन, मिथाइल ऑरेंज वाला जो सॉल्यूशन है, मान लो इसने किसके साथ रिएक्शन की है, मिथाइल ऑरेंज वाले सॉल्यूशन का हम चेक कर रहे हैं। तो मिथाइल ऑरेंज वाला सॉल्यूशन Acid के साथ अगर रिएक्शन करता है तो उसका कलर कैसा हो जाता है, वो रेड कलर में चेंज हो जाता है, उसका कलर चेंज हो जाता है और वो आपका रेड हो जाता है। और अगर वो किसी बेस के साथ रिएक्शन करता है तो बेस के साथ में उसका जो रिएक्शन है वो आपका येलो कलर का हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मिथाइल ऑरेंज भी जो है Acid के साथ रिएक्शन करके वो रेड कलर का हो जाता है और बेस के साथ रिएक्शन करके वो येलो कलर का हो जाता है। तो Acid हमारे कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, तो अभी हमने देखा आपके Acid कौन-कौन से होंगे। तो आपका जो एच सी एल है ये Acid है, जो आपका H two S O four है ये Acid है, H N O three nitric acid ये आपका Acid है, acetic acid C H three C double O H ये सारे आपके Acid हैं। और बाकी जो है ये आपके, अ, बेस है N A O H, calcium hydroxide, sodium hydroxide, magnesium hydroxide और अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये सारे आपके बेस होते हैं, ठीक है। तो ये सभी आप अपनी नोटबुक में नोट कर लेंगे। और ये जो टेबल 2.1 की ऑब्जर्वेशन मैंने बताई है ये सभी आप अपनी नोटबुक में नोट करेंगे, ठीक है। These indicator tell us whether a substance is acidic और basic by change in colour. तो यहाँ से हमने चेंज इन कलर के द्वारा फाइंड आउट किया कि कौन सा सब्सटेंस आपका Acid है, कौन सा सब्सटेंस आपका बेसिक है, ठीक है। There are some substances whose odour change, there are some substances whose odour change in acidic and base media. तो कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं, ओडर का मतलब स्मेल, जिनकी जो स्मेल है वो आपकी चेंज हो जाती है। अभी हमने देखा कि ये वाले जो आपके थे red litmus solution, blue litmus solution, phenolphthalein और मिथाइल ऑरेंज, इनके किस चीज़ में, किस चीज़ में चेंज होता है, इनके कलर में चेंज होता है। और कलर में चेंज के द्वारा हमने बताया कि कौन सा सब्सटेंस आपका Acid है, कौन सा सब्सटेंस आपका बेस है। लेकिन कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं कि जैसे ही वो Acid या बेस के साथ रिएक्शन करते हैं तो उनकी स्मेल में चेंज आता है, स्मेल में चेंज आता है। तो स्मेल में चेंज आने को हम क्या कहते हैं, there are some substances whose odour, तो ओडर का मतलब है यहाँ पे उनकी स्मेल में चेंज आ रहा है। तो कुछ सब्सटेंसेस की स्मेल में चेंज आ रहा है जैसे ही वो Acid या बेस के साथ रिएक्शन करते हैं, ठीक है, तो उनको फिर हम, उनको भी हम इंडिकेटर कहते हैं। तो उन सब्सटेंसेस को हम कौन से इंडिकेटर कहेंगे, olfactory indicator, olfactory indicator, ठीक है। तो अभी हमने देखे थे कि इंडिकेटर आपके टू टाइप के होते हैं, कुछ आपके सिंथेसाइज होते हैं, कुछ आपके नेचुरल होते हैं। फिर हमने देखा कि कुछ उन indicators जो होते हैं वो कलर में चेंज के द्वारा किसी भी सब्सटेंस के Acid या बेस होने का, अ, इंफॉर्मेशन देते हैं, और कुछ सब्सटेंस जो हैं जब Acid या बेस के साथ रिएक्शन करते हैं तो उनकी स्मेल में चेंज आता है। और ऐसे indicators को हम क्या कहते हैं, ऐसे indicators को हम ओलफैक्ट्री indicators कहते हैं।
जिनकी ऑर्डर में यानी कि जिनकी स्मेल में चेंज आता है, इसको हम ओल्फैक्टरी indicators कहते हैं। फिर यहाँ पे गिवन है आपको activity 2.2, there are some finely chopped onion in a plastic bag along with some strips of clean cloth. Tie up with a bag tightly and leave overnight in the fridge. The cloth strips can now be used to test for acid and bases. तो उसने क्या कहा है कि यहाँ पे कोई भी आपका प्लास्टिक बैग है उसमें आपने अनियंस जो आपके कटे हुए जो अनियंस हैं, फाइनली चॉप जो कटे हुए अनियंस हैं उनको आपने रख दिया है और उसके साथ में आपने क्या रख दिया है, कपड़े की स्ट्रिप्स, कपड़े की जो स्ट्रिप्स होती हैं उसको आपने साफ़ कपड़े की जो स्ट्रिप है उसको आपने एक प्लास्टिक बैग में जो कटा हुआ अनियन है उसके साथ में आपने दो कपड़े की स्ट्रिप्स जो हैं, धुले हुए कपड़े की स्ट्रिप जो है वो आपने रख दी है टाइट बांध के, और पूरी रात जो है आपने दोनों को इकट्ठे रखा है, ठीक है। तो वो जो, अ, प्लास्टिक बैग में जो आपने कपड़े की दो स्ट्रिप्स रखी थी उनसे हम क्या टेस्ट कर सकते हैं, उनसे हम किसी भी सब्सटेंस के Acid या Base होने की, अ, कंडीशन को चेक कर सकते हैं। यानी कि ये जो क्लॉथ स्ट्रिप है जिसको हमने, अ, अनियन के बैग, अनियन के बैग में हमने उसको डाला था, प्लास्टिक बैग में हमने बहुत सारी अनियन काट के डाले थे, उसके साथ में हमने दो क्लीन क्लॉथ की जो स्ट्रिप्स थी उससे हम क्या टेस्ट कर सकते हैं कि कौन सा सब्सटेंस आपका Acid है और कौन सा सब्सटेंस आपका Base है। तो इसमें क्या चेंज आएगा, इसमें, इसमें किस चीज़ में चेंज आएगा, उसकी स्मेल में चेंज आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपकी कपड़े की स्मेल है उसकी स्मेल को हम चेंज करने की या चेक करने की कोशिश करते हैं, उसकी स्मेल में आपका कोई ना कोई चेंज आएगा। Keep them on a clean surface. तो अब हमें क्या करना है, keep them on a clean surface and put a few drops of dilute H C L solution on the one and a few drops of dilute N A O H solution on the other. यानी कि जो आपका कपड़े की जो स्ट्रिप है यहाँ पे, अब इसमें किसका जूस भरा हुआ है, अब हम इसको ये भी कह सकते हैं इसके अंदर कौन सा जूस है, इसके अंदर जो आपका अनियन का जूस है, ठीक है। इसको आपने अनियन के साथ में रखा तो इसके अंदर जो जूस फिल हो गया वो आपका अनियन का जूस है। तो एक वाले पे आपने एच सी एल की ड्रॉप डाली और एक वाले पे आपने एन ए ओ एच की ड्रॉप डाली। तो आपको पता है कि जो एच सी एल है वो आपका Acid होता है और जो एन ए ओ एच है वो आपका Base होता है। तो अब हम देखेंगे कि इसमें कि किसके साथ रिएक्शन करके इसके कलर में चेंज आता है, Acid के साथ रिएक्शन करके या Base के साथ रिएक्शन करके, ठीक है। तो rinse both cloth strips with water and again check their odour. तो यहाँ पे हमें उसकी, अ, स्मेल को जो है वो चेक कर।
तो इसमें हमने देखा कि जैसे ही जो आपका जूस है, जो आपका अनियन होता है, ठीक है, तो जो आपका अनियन होता है तो जैसे ही वो Acid के साथ में रिएक्शन करता है, Acid जो हमने HCl के साथ में रिएक्शन कराया, ठीक है, तो इसकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता, नो चेंज इन स्मेल। तो इसकी चेंज, इसकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता है। तो जब अनियन आपकी यानी कि Acid के साथ में रिएक्शन करती है तो इसकी स्मेल में या इसकी ऑर्डर में कोई चेंज आपका नहीं आता, ठीक है। ऐसे ही जब इसने अनियन ने किसके साथ में रिएक्शन की, अनियन पे जब हमने base की ड्रॉप डाली, base कौन सा है यहाँ पे आपका NaOH, तो ये जो अनियन की स्मेल है वो आपकी चली जाती है, प्याज की जो स्मेल है, अनियन की स्मेल वो डिसअपियर हो जाती है, आप that disappear, ठीक है। तो यानी कि ये जो अनियन का जूस है इससे हम, इससे हम क्या चेक कर सकते हैं कि कौन सा सब्सटेंस आपका Acid है और कौन सा सब्सटेंस आपका base है। तो अनियन को जब हमने Acid के साथ में रिएक्शन कराया तो उसकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता, तो हमें प्याज की स्मेल वैसे ही आती है, Acid डालने से पहले जैसे हमें स्मेल आई थी वैसे ही Acid डालने के बाद उसकी स्मेल आती है, तो उसकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता जब वो Acid के साथ में रिएक्शन करता है। तो इसका यहाँ से हम पता लगा सकते हैं, तो ठीक है। और अगर हमारे पास उसकी रिएक्शन अगर हम किसी base से कराते हैं तो जो प्याज की स्मेल होती है, अनियन की जो स्मेल होती है वो आपकी एकदम से चली जाती है, डिसअपियर हो जाती है, गायब हो जाती है, ठीक है। तो यानी कि अगर हमारे पास दो सॉल्यूशन दिए गए हैं, ठीक है, और हमें पता लगाना है कि कौन सा Acid और कौन सा base है, तो हम अनियन के जूस से या अनियन जूस से उसका पता लगा सकते हैं। तो ये आपका क्या कहलाएगा, ये भी आपका ओल्फैक्टरी इंडिकेटर हो गया। तो इसको हम कहेंगे this is the olfactory indicator, this is the olfactory indicator, यानी कि इसकी स्मेल में चेंज आता है जब ये Acid के यानी कि अनियन का जो जूस है वो Acid के साथ रिएक्शन करता है तो उसकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता, लेकिन जैसे ही वो base के साथ रिएक्शन करता है तो उसकी स्मेल जो है वो चली जाती है। ऐसे ही फिर आपके दूसरे भी होते हैं यहाँ पे सेम, जैसे ही सेम आपने अनियन के साथ किया वैसे ही जो आपका वनीला एसेंस है, वनीला एसेंस जो कि आप केक बनाने के लिए भी इस्तेमाल करते हो, ठीक है, और जो क्लोव ऑयल होता है यानी कि जो लौंग का तेल होता है, ये भी आपके क्या होते हैं, ओल्फैक्टरी इंडिकेटर होते हैं। यानी कि जब ये दोनों Acid या base के साथ रिएक्शन करते हैं तब इनकी स्मेल में भी आपका चेंज आ जाता है, ठीक है। सेम चेंज वही आता है जैसा हमारा अनियन के साथ में आया। तो वनीला जो है आपका, वनीला एसेंस जब आपका Acid के साथ में रिएक्शन करता है वनीला एसेंस जब आपका Acid के साथ में रिएक्शन करता है तो उसकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता, ठीक है। लेकिन जैसे ही वनीला एसेंस की आप रिएक्शन किसके साथ कराते हो, base के साथ कराते हो, तो उसकी स्मेल जो है वो आपकी डिसअपियर हो जाती है। वनीला एसेंस की स्मेल जो है वो आपकी डिसअपियर हो जाती है, ठीक है। तो Acid से जब रिएक्शन कराते हैं तो Acid से रिएक्शन करने से पहले जैसी स्मेल आ रही थी वैसी ही Acid डालने के बाद भी आपको स्मेल आएगी, लेकिन जैसे ही आप base के साथ उसकी रिएक्शन कराते हो तो उसकी स्मेल जो है वो आपकी डिसअपियर हो जाती है। ऐसे ही थर्ड जो आपका ओल्फैक्टरी इंडिकेटर है वो है आपका क्लव ऑयल, जिसको हम लौंग का तेल भी कहते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो ऑयल है जिसको हम लौंग का तेल भी कहते हैं, क्लोव ऑयल, तो ये भी जब आपका Acid के साथ में रिएक्शन करता है तो इसकी स्मेल में कोई चेंज नहीं आता, ठीक है। लेकिन जब ये आपका base के साथ में रिएक्शन करता है तो इसकी स्मेल जो है वो आपकी डिसअपियर हो जाती है, यानी कि इसकी स्मेल जो है आपकी वो चली जाती है, ठीक है। तो ये आपके ओल्फैक्टरी इंडिकेटर हो गए। तो यहाँ पे हमने दो इंडिकेटर देखे आपके। कुछ इंडिकेटर जो हैं जैसे कि red litmus, blue litmus, phenolphthalein, methyl orange, ये सभी अपने कलर में चेंज के द्वारा हमें बताते हैं कि कौन सा सब्सटेंस आपका Acid है, कौन सा सब्सटेंस आपका base है। तो ये भी आपके indicators हैं। और कुछ indicators जो हैं अपने स्मेल में चेंज के द्वारा, ऑर्डर में चेंज के द्वारा या स्मेल में चेंज के द्वारा हमें बताते हैं कि कौन सा आपका एसिडिक है, कौन सा आपका base है। इसको हम ओल्फैक्टरी indicators कहते हैं। इसमें फिर हमने थ्री देखे कि जो आपका अनियन का जूस होता है, ठीक है, वनीला, अनियन और क्लोव, ये जो तीनों होते हैं ये आपके ओल्फैक्टरी indicators होते हैं। तो जब ये Acid के साथ रिएक्शन करते हैं तो इन पे, इनकी स्मेल पे कोई इफ़ेक्ट नहीं होता, लेकिन जैसे ये base के साथ रिएक्शन करते हैं तो इनकी जो स्मेल है वो आपकी डिसअपियर हो जाती है। तो आज का ये होमवर्क है आपको, जितने भी सारे आपके Acid हैं वो सारे आपको नोटबुक में लिखने हैं, ठीक है। ऑलफैक्ट्री indicators के डेफिनेशंस लिखने हैं, ये सारे एग्जाम्पल्स आपको लिखने हैं और ये टेबल 2.1 जो है ये आपको अपनी नोटबुक में बनानी है। Thank you.